नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Deepak Techno Talks चैनल में। और दोस्तों आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि Dream11 पे कैसे आप टीम बनाते हैं और कैसे टीम को लगाते हैं। तो दोस्तों अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को प्रेस, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों टॉपिक ये है कि Dream11 पे हम सभी बहुत सुने हैं और देखते हैं कि बहुत लोग खेल रहे हैं ड्रीम, Dream11 पे पैसे लगा लगा करके। तो दोस्तों टीम उस पर कैसे बनाते हैं और, और बाद में मैं आपको ये भी बताऊंगा, कुछ ऐसे टिप्स भी बताऊंगा जो कि Dream11 पे वो टिप्स टीम लगाने के बहुत काम आएंगे आपको। हालांकि मैं गारंटी नहीं दूंगा कि आप 1 करोड़ जीत जाओगे, 2 करोड़ जीत जाओगे, लेकिन बहुत हद तक आपको हमारे इस ट्रिक से बहुत हद तक आपको हेल्प मिलेगी और चांसेस बढ़ेंगे। और दोस्तों Dream11 एक सट्टेबाजी एप्लीकेशन है, एक तरह से बोले तो जुआ है ये। और मैं कतई आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप Dream11 पे पैसे लगाओ और क्रिकेट मैच खेलो आप, क्योंकि ये एक जुआ है, सट्टेबाजी एप्लीकेशन है। मैं इसको कतई मैं एडवाइस नहीं दे रहा हूं कि आप लगाओ, इससे आप दूर रहो तो ही अच्छा है। लेकिन जो लोग लगा रहे हैं इस Dream11 पे पैसे लगा लगा के, टीम लगा लगा के खेल रहे हैं और बाई लक अगर कोई 1 करोड़ जीत जाता है, इसको हम बाई लक इसलिए कह रहे हैं कि अगर हम 50 लाख 60 लाख प्ले टीम्स के साथ खेलेंगे तो इसको बाई लक ही कहा जा सकता है कि आप 1 करोड़ कभी जीत पाओगे। दोस्तों मैं भी खेलता हूं और मैंने भी कम से कम 2 साल हमने खेला है, तब जाके 30,000 रुपया मैंने विन किया है। तो दोस्तों मैं आपको कतई सलाह नहीं दे रहा कि आप टीम लगाओ और बनाओ Dream11 पे पैसे अपना बर्बाद करो, लेकिन जो लोग लगा रहे हैं उन्हीं के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि कैसे टीम लगाएं। और कुछ टिप्स मैं ऐसे देने वाला हूँ जो कि खुद पर आजमाया हुआ है। और हालांकि मैं एक बार ही जीता हूँ, उसके बाद से मैं बहुत कम खेलता हूँ इसको, ना मात्रा के बराबर कभी मूड आया तो लगा दिया, नहीं तो मैं नहीं खेलता इसको। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से अपने Dream11 का एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करना है और उस पर अकाउंट बना लेना है। अकाउंट कैसे बनाना है और कैसे अपना केवाईसी करना है, कैसे अपना अकाउंट को वेरीफाई करना है, बैंक अकाउंट कैसे उसमें ऐड करना है, विड्रॉल कैसे करना है, पैसे डिपॉजिट कैसे करने हैं, ये सारा प्रोसेस मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। आज मैं केवल आपको टीम बनाने के लिए बताऊंगा। अगर आप कमेंट करोगे तो मैं इन सब पे भी वीडियो बना दूंगा कि कैसे विड्रॉल करना है, डिपॉजिट कैसे करना है, अकाउंट कैसे वेरीफाई करना है, केवाईसी कैसे करना है, सारे स्टेप्स मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों आज का जो है मेन ये है कि मैं आपको टीम कैसे लगाते हैं Dream11 पे, केवल इसी के विषय में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों आप प्ले स्टोर से Dream11 एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। प्ले स्टोर पे ना मिले तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। और आपकी इच्छा हो तो हमारा रेफरल कोड यूज कर लेना ताकि हमको कुछ बोनस भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड चलिए बना हम अपना Dream11 एप्लीकेशन खोल के बैठे हुए हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले ये देखना है कि हमें कौन कौन से मैच में अपना टीम लगाना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं इंग्लैंड और श्रीलंका का है, ये इंग्लैंड का है और श्रीलंका का ये मैच हो, हो रहा है। तो फ्रेंड्स इस पर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हमें दोस्तों उसके बाद देखना है कि हमें कौन सा कॉन्टेस्ट इसमें ज्वाइन करना है। और दोस्तों अगर मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि अगर आप चाहते हो जल्दी विन करें कोई चीज़ तो छोटे-छोटे कॉन्टेस्ट खेलो। छोटे-छोटे कॉन्टेस्ट खेलोगे तो उसमें जीतने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। हालांकि छोटे कॉन्टेस्ट में पैसे ज़्यादा लगते हैं एंट्री फीस, लेकिन अगर आपको मैच की जानकारी हो, प्लेयर का information अच्छी हो तो आप मैच को जीत सकते हैं। जैसे ही आप देख रहे हैं छः लाख का कॉन्टेस्ट है और इसमें दो सौ उनचास रुपये की एंट्री फीस है, ये आप देख सकते हैं। उसके नीचे आ जाते हैं तो ये पाँच लाख का कॉन्टेस्ट है ये, और इसमें ग्यारह सौ उनचास रुपये का एंट्री फीस है, उसमें मात्र पाँच सौ तीस लोग खेल रहे हैं। इसको अगर हम देख लेते हैं खोल के तो इसमें फर्स्ट रैंक पे एक लाख रुपए है, जो फर्स्ट रैंक आएगा वो एक लाख रुपए है। और यही एक लाख रुपए और यही जो है ये आप देख सकते हैं ये छब्बीस करोड़ वाला है। तो इसमें देखिए कॉन्टेस्ट साइज कितना है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख, यानी सत्तर लाख प्लेयर खेल रहे हैं इसमें, सॉरी सत्तर लाख टीम इसमें लग रहे हैं। तो इसमें जो है दोस्तों बहुत ही बाई लक ही किसी का फर्स्ट रैंक पे आता है नंबर, नहीं तो वो लक खराब है तभी नहीं आ सकता। लक अगर सही है आपका तभी जो है ये आप जीत सकते हो। तो फ्रेंड्स चलिए हम सबसे पहले आप हमें क्या करना है, हम अपना टीम क्रिएट करते हैं। तो टीम क्रिएट करने के लिए यहाँ पर हम अपने क्लिक करेंगे, क्लिक कर दिया हमने। क्लिक करने के बाद दोस्तों एक चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे, ये सिलेक्शन सेल सेल बाई लिखा हुआ है, ये सेल बाई, तो इसको हम सिलेक्शन परसेंटेज बोल सकते हैं।
तो जैसे हमने इनको ले लिया, इनका सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है और ये हम पॉइंट देख देते देख लेते हैं कि रिसेंट मैचों में इनके क्या पॉइंट है। उसके बाद ये देखिए मीडियंस हैं, तो इनको हम, इनका ये पॉइंट हम देख सकते हैं, इनको हमने ले लिया। दो विकेट कीपर हमने ले लिया। इसके बाद बैट्समैन में आते हैं तो इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा है, हमने इनको ले लिया। फिर से उसके बाद <clears throat> ये देख सकते हैं राजापसा हैं, इनको अभी परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, इनको ले लिया। ये निशांका हैं, इनको ले लिया, इनको हमने ले लिया। उसके बाद परफॉर्मेंस जिनका ये धनुष शंका है, धनुष शंका का परफॉर्मेंस अच्छा है और ये देख सकते हैं दो सौ अट्ठारह पॉइंट इनके हमने इसको ले लिया। उसके बाद हमने तीन बैट्समैन हमने ले लिया और एक ये हैं हाले साहब हैं, तो इनको हमने ये ले लिया। अब आते हैं ऑलराउंडर में, जा ये हसरंगा हैं जो कि जाने माने ऑलराउंडर हैं, पॉइंट्स भी इनके अच्छे हैं और इनकी सेलिंग भी अच्छी है, देख सकते हैं अब ये अट्ठासी पॉइंट टू नाइन है, तो हमने इनको सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद इनको हमने ये धनंजय डिसिल्वा को ले लिया। उसके बाद फ्रेंड्स हम बल्लेबाज में आ जाते हैं, वो सॉरी बॉलिंग में, बॉलर में आ जाते हैं। तो हमने बॉलर में देख लिया, ये वुड हैं इनको ले लिया, वोक्स हैं इनको ले लिया और महेश थिक्साना है इनको ले लिया। उसके बाद फ्रेंड्स हमने किन किन प्लेयर को लेना लिए हैं इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। ये आप देख रहे हैं ना, ये प्रीव्यू पर हमने क्लिक किया तो एक बार आप देख सकते हैं प्रीव्यू इसका कि कौन कौन से प्लेयर हमने सेलेक्ट किए हैं। इसके बाद आप यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद ये देखिए यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टन आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने देखिए इनका वाइस कैप्टन में इनका बटलर का ज़्यादा है परसेंटेज, तो हमने इनको कैप्टन वाइज इनको ले लिया और वाइस कैप्टन में हमने हसरंगा को ले लिया और सेव कर दिया। सेव करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से आप देख सकते हैं अपने टीम को, ठीक है, ये टीम को देख सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे अगर एक बार तो ये टीम हमारी आ गई, ठीक है, ये टीम आ गई। उसके बाद एडिट करना है आपको तो यहाँ से ये पेंसिल का निशान है, इस पर आप यहाँ से क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं। फिर से अगर आपको कोई चेंज करना हो चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों फिर से नेक्स्ट करके कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट करके सेव कर देना है, ठीक, इतना हो गया। दूसरा आपको प्लेयर अगर दूसरा अगर आपको प्लेयर सेलेक्ट करना है, वो सॉरी दूसरा टीम लेना है तो फिर से यहाँ क्रिएट टीम पे क्लिक करेंगे, दूसरा बन जाएगा। और अगर इसी को कॉपी करना है तो यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं, ये यहाँ से कॉपी करके ये देख सकते हैं आप, यहाँ से कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद आप दूसरा उसमें एडिट करके प्लेयर चेंज कर सकते हैं। और यहाँ से तीसरे पर ये आप देख सकते हैं, यहाँ से ये आप यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं अपने टीम को, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, उसके बाद हमें जो है अपने आना है इस कॉन्टेस्ट पे। यहाँ पे देख सकते हैं ये कॉन्टेस्ट है, कॉन्टेस्ट पे आ सकते हैं या बैक करके भी आप कॉन्टेस्ट पे आ सकते हैं। यहाँ से बैक कर देंगे ऊपर से तो यहाँ कॉन्टेस्ट पे आप फिर आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगा। अब इस पे जो है हमें ज्वाइन करना है, तो ज्वाइन करने के लिए हमें क्या करना होगा, पहले वॉलेट में हमें देखना है कि पैसे कितने हैं। जैसे मान लीजिए हमारे में देखिए इस समय दो सौ पचासी रुपये है, ठीक है। तो हमें ज्वाइन करना है, तो हमें क्या करना है, ये उनचास वाले पे क्लिक करना है। हमने यहाँ के क्लिक किया। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपके पास ये एंट्री फीस आपको दिख रही है उनचास रुपये, एंट्री फीस उनचास रुपये। जैसे ही आप ज्वाइन कॉन्टेस्ट पे जैसे ही आप ज्वाइन कॉन्टेस्ट पे क्लिक करेंगे आपका कॉन्टेस्ट ज्वाइन हो जाएंगे आप और आपके वॉलेट से उनचास रुपये कट जाएंगे। तो दोस्तों इसके लिए हमें जो है पहले पैसे ऐड करने पड़ेंगे, वो अपने वॉलेट में पैसे ऐड करने पड़ेंगे। तो वॉलेट में पैसे ऐड कैसे करते हैं ये, और मैंने आपको शुरू में ही बताया कि वॉलेट में पैसे ऐड कर से कैसे करते हैं, बैंक अकाउंट कैसे वेरीफाई करते हैं, केवाईसी वगैरह ये सब कैसे करते हैं, अकाउंट कैसे बनाते हैं, ये सब हम एक अब अगर आप कमेंट करोगे तो मैं आपको एक उस उसका अलग से डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा और आपको समझ में आ जाएगा सारी बातें। तो दोस्तों ये था Dream11 पे टीम कैसे बनाते हैं, इस पे ये था। अब दोस्तों कुछ ऐसे ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा कि जिससे कि आप आपके टीम की विनिंग चांसेस ज़्यादा बढ़ सकते हैं, मैच विन करने के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहला पॉइंट आपको ये नोट करना है कि जो भी आप मैच लगा रहे हैं उस मैच का फुल information आपके पास होना चाहिए, पूरा डिटेल्ड आपको पता होना चाहिए जिस मैच में आप ये अपना टीम लगा रहे हो उसके बारे में फुल knowledge होनी चाहिए आपको। दूसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट ये है दोस्तों, पिच रिपोर्ट। पिच रिपोर्ट की आप स्टडी कर सकते हो क्योंकि पिच रिपोर्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। पिच रिपोर्ट आपको देखना है कि यहाँ पिच रिपोर्ट कैसा है। उसके लिए आपको प्ले स्टोर से फैन कोड नाम का एप्लीकेशन है, उस पर आप इंस्टॉल करके आप देख सकते हो, पूरी हिस्ट्री वहाँ पे आ जाती है। और बहुत सारे माध्यम होते हैं पिच रिपोर्ट जानने के, और रिसेंट मैचेज और पिच रिपोर्ट और प्लेयर के परफॉर्मेंस सारे के लिए बहुत सारे एप्लीकेशन है, कहीं से भी आप देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब तीसरा है वेदर रिपोर्ट। आपको वेदर मौसम कैसा है वहाँ का, इसकी भी knowledge आपको होनी चाहिए कि अगर वहाँ वेदर कैसा है और उस वेदर में हमारे प्लेयर कैसे परफॉर्मेंस करते हैं, किसका परफॉर्मेंस सही है, किसका गलत है, कैसा है, तो इसकी knowledge होनी चाहिए। चौथा है दोस्तों प्लेयर परफॉर्मेंस जो होता है उस पिच पे कैसा है। अब चौथा दोस्तों है कि आपको क्या करना है कि जो कंटेस्ट आप ज्वाइन कर रहे हैं, अगर आप चाहते हैं, अगर देखिए ये एप्लीकेशन जो है बहुत ही लालच देता है, बहुत ज़्यादा। अब जैसे ये 26 करोड़ वाला है तो आप इस पर अगर क्लिक करते हैं, ये 26 करोड़ वाला आप क्लिक करते हैं और इस पर देख सक देख रहे हैं तो देखिए ये फर्स्ट रैंक पे दिखा रहा है एक करोड़। ये आपको बहुत ही लालच दे रहा है कि फर्स्ट रैंक पे आएंगे तो एक करोड़ आप जीतेंगे। लेकिन जो है एक करोड़ जीतने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा शायद किसी को नहीं पता। ये बाई लक ही किसी का आता है एक करोड़ रुपया। पता चलता है कि हम पाँच साल से मैच में पैसे लगा रहे हैं और पाँच साल में हमने कम से कम पचासों हज़ार पाँच लाख रुपए गंवा दिए, लेकिन आज तक एक करोड़ रुपए नहीं जीते। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमें दस दिन ही हुआ खेलते हुए और दस दिन खेले और ग्यारहवें दिन हम एक करोड़ जीत गए। तो फ्रेंड्स ये लक की बात होती है और लक के हिसाब से ये आदमी जीतते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप कोशिश कीजिए कि छोटा कॉन्टेस्ट खेलने के लिए। अब इसमें आप देख सकते हैं ये सत्तर लाख आदमी है, सत्तर लाख टीम इसमें खेल रही है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप कोशिश कीजिए कि छोटा कॉन्टेस्ट खेला कीजिए। जैसे ये पाँच करोड़ का है, ये पाँच करोड़ का है और इसमें जो है देख सकते हैं ये इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, एक लाख सत्तर हज़ार, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस हज़ार, इसमें सत्रह लाख है, ये भी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, आप इसको खेल सकते हो, ये आप खेल सकते हो। एक करोड़ का जो कॉन्टेस्ट है इसको खेल सकते हो। ये सत्तानवे हज़ार पाँच सौ साठ इसमें टीम खेल रही है। तो इसमें आप कम जो है ये जिसमें कम कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने वाले टीम है उनको आप खेल सकते हो, उसमें ज़्यादा चांसेस बढ़ सकते हैं जीतने के मैच। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट जो है वो आपका होता है, जैसे मान लीजिए कोई नया प्लेयर आता है, कोई नया प्लेयर अगर टीम में आता है तो उस पर आपको रिस्क लेना है। रिस्क लेना है इसलिए कि अगर आप उसके बारे में जानते हो, अगर नहीं जानते हो तो उसको स्टडी करो कि वो जो है कैसा परफॉर्मेंस वो करता है, उसका परफॉर्मेंस कैसा है, उसके बारे में स्टडी करो और उस पर रिस्क लो। ठीक है दोस्तों, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कैप्टन और वाइस कैप्टन। आप जो है कैप्टन और वाइस कैप्टन जब भी बनाते हैं तो उसमें जो है एक कैप्टन तो आप बना लीजिए, और दूसरी चीज़ एक और इसमें एक चीज़ और इम्पोर्टेंट है, जब पिच रिपोर्ट आपको पता चल गया कि ये ये बैट्समैन के लिए सही है या बॉलर के लिए सही है, तो अगर बैट्समैन के लिए सही है तो उसका स्कोर देखो कि हाँ कितना स्कोर गया है। अगर बैट्समैन के लिए सही है जो पहले बल्लेबाजी करता है और उस पर कौन सा बैट्समैन अच्छा परफॉर्मेंस किया, उसको आप कैप्टन बना सकते हो।
ठीक है, उसको आप कैप्टन बना सकते हो, कैप्टन उसको बना लिए। अब बात रही वाइस कैप्टन की, तो वाइस कैप्टन के लिए दोस्तों हमें क्या करना है कि हमें रिस्क लेना है। ग्रैंड लीग जीतने के लिए हमें रिस्क लेना है। रिस्क क्या लेना है कि जो परफॉर्मेंस अच्छा कर रहे हैं तो उनको तो सब लोग बना ही रहे हैं, लेकिन हमें ऐसे वाइस कैप्टन को लेना है जो कि लोग उसको सिलेक्शन परसेंटेज उसका जो है कम है, लोग उसको कम सिलेक्शन किए हैं, कम सेलेक्ट किए हैं उसको, तो ऐसे वाइस कैप्टन को लिखिए लीजिए ग्रैंड लीग के लिए। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है कि आपको ये भी ध्यान देना है कि पिच जो पिच है उस पर कौन सा प्लेयर अच्छा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं उनको लेना है। अच्छा, उसके बाद एक और चीज़ मैं बता दूं कि जितना परसेंटेज के हिसाब से जितना है सिलेक्शन परसेंटेज जितना है, तो आपको कम से कम दो या तीन प्लेयर को, कम से कम दो प्लेयर को ऐसे प्लेयर लेना है जिन पे रिस्क लेना है आपको। जैसे लोगों ने उनको कम रखा है अपने टीम में, उन पे रिस्क लेना है, तभी आप ग्रैंड लीग टीम जीत सकते हैं, नहीं तो नहीं जीत सकते। अगर सबने जिसको लिया है आप भी उसी उसी प्लेयर को ले रहे हो तो ग्रैंड लीग भाई साहब कभी आप जीत नहीं सकते, ज़िंदगी भर खेलते रह जाओगे, करोड़ों रुपए हार जाओगे, लेकिन नहीं जीत पाओगे। तो दोस्तों ये एक पॉइंट था और मैं आशा करता हूँ कि ये पॉइंट आपको information अच्छी लगी होगी और ये पॉइंट जो जो मैंने बताया उसको आप फॉलो करोगे कि ओनली ग्रैंड लीग के लिए। मैंने आपसे पहले ही बता दिया है कि अगर आप जल्दी विन करना चाहते हो तो छोटे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कीजिए, उसमें जो है कम टीमें होती है, कम लोग उस कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करते हैं और कॉन्टेस्ट साइज छोटा होता है, उसमें आप ज़्यादा विन कर सकते हो। ग्रैंड लीग अगर आप खेल रहे हो तो ग्रैंड लीग भाई साहब रिस्क पे ही चलता है और रिस्क लेके ही खेलना पड़ता है, वो बाई लक ही किसी का आता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आज का आपको बहुत अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेंस information आपको अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो और अगर नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हो ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक कर ज़रूर कर देना। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच।